हलो दोस्तों मुष्कार कैसे हैं आप सब मैं आसा करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे आप भी चाहते हैं अगर हर्मुनियम से 가ने निकालना तो तो आज की वीडियो पूरा फूल वाच करें और देखें कि हर्मोंियम से गाने कैसे निकाले जाते हैं, थिक है? तो सबसे पहले हमारे संगीत के जो साथ स्वर हैं उनको हमें पहचानना पड़ता है, उनको हमें जानना पड़ता है, डिटेल रूप में, थिक है? तो सातो स्वरों को हम पहले समझ लेंगे कि सातो स्वरों का रूप कैसा है ठीक है तो पहले सातो स्वरों को हम लिखेंगे और उसके बाद हम समझेंगे कि सात स्वरों को हम कैसे लगाते हैं हर्मोनियम में ठीक है तो गना निकलता है तो साथ सवरों को हम समझेंगे सबसे पहला है हमारा सा उसके बाद रे ग म प ध और नी ये साथ सवर है हमारे संगीत के इस पर हम अंग भी बिठा देंगे दो तेन चार पांच छे और साथ ये सभी सुद्ध सवर है ठीक है ये जितने भी सवर है ये सुद्ध सवर है सा रे ग म प ध अर नी ठीक है इसमें चार सवर ऐसे हैं जिनके दो रूप होते हैं चार सवर ऐसे हैं इनमें जिनके दो रूप होते हैं कौन-कौन से ये तो सुद्ध हो गए एक और स्वरूप होता है, इनमें स्वरूप का उसका नाम है कोमल स्वर, ठीक है, तो कोमल स्वर कौन-कौन से होते हैं, तो रे, ग, ध, और नी, ये चार स्वर कोमल होते हैं, यानि दो-दो रूप होता है इनका, तो उसको हम यहां लिखेंगे, ठीक है, उसको हम यहां लिखे देंगे रे, ठीक है, उसका चिन्द क्या होता है, नीचे एक पड़ी रेखा होती है, ठीक है, यह हमने रे लिख लिया, और फिर है गव, ठीक है, यह कोमल है, तो इसके नीचे एक पड़ी रेखा दे देंगे, फिर तीसरा है धा, ठीक है, इसके नीचे भी पड़ी रेखा दे सुरूप हो गया, रे, ग, ध, और निका, इनका दो सुरूप हो गया, कोमल और सुध, ठीक है, तो कितने स्वर हो हमारे हो गये, साथ सुधत्वर और चार कोमल स्वर, ठीक है, तो साथ चार इगार स्वर हो गये, एक स्वर और है, जिनका दो रूप होता है, वो कौन सा स्वर है तो वह है म, ठीक है, तो हम म के सामने लिखेंगे नीचे तिब्रमा, ठीक है, तिब्रमा का चिन्न क्या होता है, उपर एक खड़ी रेखा होती है, ठीक है, अब हमारे कितने स्वर हो गए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा आठमा स्वर, ये हो गया नौवा, ये हो गया दस्वा, ये हो गया एक रहमा, और ये फिर बारहमा स्वर हमारा हो गया, ये बारह स्वर हमारे संगीत में हो गए, कौमल, तिव्र और सुद्धमिला करके, ठीक है, इन ही स्वरों में जितने भी गाने हैं, दुनिया के, दुनिया के जितने भी गाने हैं, सभी गाने इन ही स्वर में कमपोज किये होते हैं, इन ही स्वरों से उनका धुन बनाया गया होता है, ठीक है, तो अब इनको क्रम के अनुसार कैसे हर्मुनियम में दिखाया जाता है, वो पहले हम जानेंगे, ये बारा स्वर हो गए, तो बारा पहले क्रमा अनु 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, और ये 12, ये 12 क्रम हमारे हो गए, तो इनके नीचे अभी हम सोरो को बिठाएंगे, जैसे हर्मोनियम में, कैसियों में, सभी साजों में लगे हुए होते हैं, ठीक है, तो सबसे पहला हमारा आता है सा, ठीक है, सबसे पहला आता है सा, ठीक है, दूसरा आता ह हमारा रे, रे आता है, तो कौन रे आता है, कोमल रे आता है, ठीक है, पहले आएगा कोमल रे, कोमल रे के नीचे चिन होगा, उसके बाद आएगा सुद्ध रे, ठीक है, इसके नीचे कोई चिन नहीं होगा, उसके बाद आएगा फिर कोमल गा, ठीक है, कोमल गा आएगा, उ सुद्धिमौ हो गया उसके बाद आएगा तिब्रमौ का चिन हो गया उप खड़ी रेखा उसके बाद आएगा ऑप हुख ठिक है यहां पर आ गया उसके बाद स्वर इसी तरह किसी भी साज में होते हैं सा कुमल्रे सुद्रे कुमल्गा सुद्धगा मा मतलब सुद्धमा उसके बाद थिब्रमा पौ कुमल्धा सुद्धा फिर कुमल्नि और सुद्धनि थिक है अब इसको हम हर्मोनियम में देखbucksएंगे ठीक है, हर्मोनियम में देखें कि एक स्वर को पहले हम सामानेंगे, किसी भी स्वर को हम इसमें सामान सकते हैं, किसी भी बटन को, ठीक है, तो मान लो कि हम इसको सामान लिए, इसको सामान लिए, तो ये मध्य सब तक का हमारा सा हो गया, जिसको आप सामान लेंगे, वहीं आप का मध्य सब तक का सा हो जाएगा ठीक है तो यह हमारा मध्य सब तक का सा हो गया तो इसके बाद हम किरते करेंगे एक नमबर यह हो गया तो दो नमबर हमारा कोमलरे हो जाएगा ठीक है यह सा हो गया दो नमबर कोमलरे हो जाएगा यह वाला ठीक है उसके बाद फिर तिसरा प्र पाच्वा नंबर हमारा सुद्ध्धा हो जाएगा फिर चट्वा नंबर हमारा सुद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् तो यह हमारा एक सब्तक हो गया और इस सब्तक को हम क्या मानेंगे मध्य सब्तक यह हमारा मध्य सब्तक यानि बीच वाला सब्तक हो गया इसके नीचे जितने भी सवर आएंगे जितने भी बटन आएंगे वो मंद्र सब्तक में आएंगे यानि नीचे नीचे वाले सवर खि MASY को समझेंगे तो इसी तरह फिर तार्शब्equ्टक में भी सारे बटन लगए हुए होते हैं और इसी तरह मंद्र – मंद्र्मक्रशब्पन में भी सारे बटन लगए हुए होते हैं तो क्रम हमारा यही रहे गा क्रम जो है यही रहे गा इसके सभी स्वरों के नीचे अगर हम बिंदू लगा देंगे ठीक है एक एक बिंदू लगा देंगे तो वो चिन आ जाएगा हमारे मंदर सब्तक का इसी स्वर में हम बिंदू लगा देते हैं तो मंदर सब्तक में आ गया इसको हम पहचान जाएंगे कि यह मंदर सब्तक का स्वर है नीचे बिंदू लगा देंगे तो, ठीक है, और जो स्वर है, इसी स्वर के उपर नीचे का बिंदू हम नहीं लगाएंगे, और नीचे के बदले हम उपर बिंदू लगा देंगे, सभी स्वरों के उपर एक-एक बिंदू हम बिठा देंगे, तो इससे हमें पता चलेगा कि य तार सब्तक का सभी स्वर है ठीक है ये सभी स्वर तार सब्तक के हैं कोई बिंदू नहीं रहेगा ना उपर ना नीचे तो मद्य सब्तक नीचे बिंदू रहेगा जो भी स्वर है उसके नीचे बिंदू रहेगा तो हमारा मंद्र सब्तक और उपर बिंदू लगा देंगे तो ठीक है आप इतना सभी कनफर्म हो गया होंगे ठीक है अब देखिए ये सुद्ध स्वर हमारे हो गए सा रेग मा पधनी ठीक है चार स्वर कोमल हो गए रेग धनी और एक स्वर तिब्र हो गए मा ठीक है तो यानि इस साथ में से हम कितने स्वर को ले लिए रेग धनी और मा रेग धनी और मा को हमने ले लिया इनका दो रूप हो गया तो हमारे स्वर कितने बच गया इसमें दो स्वर बच गया सा और पउ तो ये स्वर एक एक ही होते हैं इनका दूसरा कोई रूप नहीं होता है सा को हम अचल स्वर मानते हैं सा कभी नहीं बदलता ठीक है कोई ऐसा राग नहीं है जिसमें सा नहीं लगता हो या दुनिया का कोई ऐसा गाना नहीं है जिसमें सा नहीं लगता हो क्योंकि सा प्रधान स्वर होता है सा ही अगले स्वरों को अस्थान देता है ठीक है जैसे हमने इस बटन को सामान लिया इस बटन को सामान लिया तो इसी के अधार पर हमने पूरे क्रम को दिखाया है कि ये सा है तो ये कुमल्रे, सुद्रे, कुमल्गा, सुद्धगा, सुद्धमा, तिब्रमा, पा, कुमल्धा, सुद्धा, कुमल्नी और सुद्धनी इस इसको हमने सामान लिया तो उसी तरह अगर इसको सामान लेंगे तो इसके अधार पर फिर हम सरगम खोजेंगे जैसे इसको अगर हम सामान लिये एक नंबर तो हमारा दो नंबर कोमल रे हो जाएगा तीन नंबर सुद्रे हो जाएगा चार नंबर क्या हो जाएगा कोमलगा हो ज 12 हुआ नमबर हमारा सुद्ध नहीं हो जाएगा कहीं से भी इस चीज को आप निकाल सकते हैं ठीक है दोस्तो तो आप स्वर को पूरा समझ गए ठीक है अब इसी स्वरों पर गाना का कमपोज किया होता है गाने जो हमारे गाने के जो धुन बनते हैं ठीक इसी स्वरों को कमपोज करके बनाया गया होता है अब उग कमपोज कैसा होता है जैसे उधारन के लिए कोई गाना हम ले लेते हैं ठीक है और उसको हम बजा करके देखते हैं गाना नहीं बजाएंगे सिर्फ हम स्वर बोलेंगे लेकिन आपको अन्भा होगा आपको यह मालूम हुआ कि नहीं यह कोई गाने का धुन बज रहा है जैसे हमने पहली काली को सामान लिया पहली काली को सामान लिया आसे हम सरगम ही लगाएंगे जैसे तो हम स्वर ही बोल रहे हैं लेकिन क्या है किसी गाने का यह धुन है तो गाने का धुन निकल गया कौन सा गाना है तो क्या हो गया यह एक धुन निकल गया गाने का ठीक इसी तरब जितने भी गाने बने होते हैं इन ही बारहों स्वरों में वो कंपोज किये हुए होते हैं ठीक इसी तरह ठीक है दोस्तों इसका स्किन सौट ले ले आप और इसको आप बखूबी एक-एक स्वर से हर एक स्वर से इसको आप पहले पहचाने कि अगर इसको सामानते हैं तो हमारा करम कैसे बनेगा इसको सामानते हैं तो हमारा करम कैसे बनेगा इस तरह अगर आप पहचान जाते हैं और उस पर आप अंगली चलाना सीख जाते हैं तो आप दुनिया का कोई भी गाना बड़ी ही आसानी से निकाल सकते हैं कोई मुश्किल चीज नहीं है कोई मुश्किल चीज नहीं है बड़ी ह नेक्स्ट वीडियो में तो अगर आपको ये वीडियो पैरा लगा है तो कृपिया एक पैरा सा कमेंट कर दें वीडियो को लाइक कर दें चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा करके और पर प्रेस कर लें ताकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियो आपको हम ऐसा मिलती रहे तब तक के लिए गाते रहे मस्कुराते रहे धन्यवाद